नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से utkarsh nursing classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर। ये दिवाली धमाके वाली, जी हाँ दोस्तों, इस दिवाली में धमाकेदार टॉपिक का मजा लीजिए एकमात्र प्लेटफॉर्म utkarsh nursing classes के ऊपर, जहां पे एग्जाम को अप्रोच करने वाले वो छोटे-छोटे टॉपिक, एग्जाम को क्रैक कराने के लिए मदद करने वाले वो छोटे-छोटे टॉपिक, तमाम टॉपिक हम आप लोगों के लिए लेके आ गए हैं। तो ये छोटे-छोटे बम जो है धमाका बहुत बड़ा करेंगे, ये बात तय है। तो आप इनको सीरियसली लीजिएगा कि जितने भी छोटे-छोटे टॉपिक्स आप पढ़ रहे हैं, सीख रहे हैं, ये बहुत ही सारगर्भित टॉपिक है। इनके अंदर वो तमाम बातें हैं, छोटी-छोटी बातें हैं जो हम यहाँ पे आपको, अ, अ, बता रहे हैं, सिखा रहे हैं, समझा रहे हैं। आपको इनको पढ़ना है, सीखना है और अपने आप को इन बातों से जोड़ के और इस दिवाली को धमाकेदार दिवाली आपको बनानी है। तो आज इसी तरीके का एक छोटा सा टॉपिक, धमाकेदार टॉपिक जिसके बारे में मैं बताने वाला हूं, और पीडियाट्रिक नर्सिंग का ये टॉपिक है, नाम है इसका NEONATAL HYPOTHERMIA. जी हाँ दोस्तों, NEONATAL HYPOTHERMIA के बारे में एग्जाम में कई बार क्वेश्चंस पूछे हुए हैं। तो NEONATAL HYPOTHERMIA क्या होता है, NEONATAL HYPOTHERMIA जो है वो उसके क्या-क्या टाइप्स है, NEONATAL HYPOTHERMIA बच्चे को क्यों होता है और उसको कैसे प्रिवेंट करते हैं, ऐसी कुछ छोटी बातें क्विक रिव्यू के रूप में हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। टॉपिक है हमारा neonatal hypothermia, neonatal, neonatal hypothermia, hypothermia. सबसे पहला सवाल तो इसमें यही बनता है कि, अ, जो है इसका दूसरा नाम क्या है। तो आपको पता होना चाहिए neonatal hypothermia is also known as silent killer. जो न्यूबॉर्न बेबी है इसमें इसको साइलेंट किलर के नाम से जानते हैं। साइलेंट किलर, साइलेंट किलर, कितना जबरदस्त नाम है, साइलेंट किलर। तो NEONATAL HYPOTHERMIA वो कंडीशन है जो छोटे बच्चों में साइलेंट किलर का काम करती है। मतलब एक ऐसी बीमारी जो बच्चे को साइलेंट तरीके से किल करती है। इसका मतलब क्या हुआ sir, why it is known as silent killer? तो साइलेंट वर्ड इसलिए when the disease have not symptomatic and this will lead to cause of death. यहाँ पे साइलेंट वर्ड का मतलब होता है कि, uh, there is no symptom, there is, there is no evident symptom, evident symptom, कोई एविडेंट सिम्टम्स नहीं होते हैं, there is no evident symptoms and, uh, cause of death. Killer हमने बोल दिया तो cause of death, disease is cause of death. बीमारी जो है वो डेथ का कारण बन जाती है और कोई वहां पे, अ, जो है एविडेंट सिम्टम नहीं होते हैं, तब इसको हम साइलेंट किलर के नाम से जानते हैं। तो NEONATAL HYPOTHERMIA नियोनेटल एज में होने वाला, टेम्परेचर कम होने वाला एक ऐसा बीमारी जो बच्चे में बिना एविडेंट के कारण बन जाती है मृत्यु का।
ऐसा क्यों होता है सर? तो आपको पता होना चाहिए कि जब बच्चा मदर के वूम में होता है तो मदर के वूम का जो एनवायरनमेंट है, जो टेम्परेचर है दोस्तों, वो टेम्परेचर 37 डिग्री सेंटीग्रेड के इक्विवेलेंट होता है। क्योंकि मदर जो है उसका जो वूम है उसमें मदर के बॉडी का टेम्परेचर होगा और वो टेम्परेचर जो है वो नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर होता है। बाहर जब बच्चा मदर के वूम से आता है तो जो एनवायरनमेंट का टेम्परेचर है वो टेम्परेचर नॉर्मल टेम्परेचर नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि एनवायरनमेंट का जो टेम्परेचर होता है वो तो आ, मतलब मदर के वूम का टेम्परेचर नहीं है, अब तो एनवायरनमेंट का टेम्परेचर है, और वो एनवायरमेंटल टेम्परेचर जो है वो मदर के वूम से लेस होता है। मदर के वूम का टेम्परेचर नॉर्मल टेम्परेचर है, लेकिन एनवायरनमेंट का टेम्परेचर मदर के वूम के जैसा टेम्परेचर नहीं है। तो ये जो बाहर का टेम्परेचर है दोस्तों, इससे इस बच्चे को समस्या हो जाती है। तो इस बीमारी में हम बोलते हैं NEONATAL HYPOTHERMIA को साइलेंट किलर बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे बच्चा मदर के वूम से बाहर आया और बाहर आया तो उस बच्चे में हीट का लॉस होता है। अब बच्चे में हीट के लॉस होने का कारण क्या क्या, पहले ये हमें पढ़ना है, फिर हाइपोथर्मिया के कैटेगरी क्या होता है और फिर इसके तरीके क्या है। तो ये क्यों होता है ना, why neonatal hypothermia is occur, छोटे बच्चे को हाइपोथर्मिया क्यों होता है, और फिर हाइपोथर्मिया कहते किसको है, और हाइपोथर्मिया जो है उसका क्लासिफिकेशन क्या रहता है। तो सबसे पहले नियोनेट एज के अंदर बच्चे में हाइपोथर्मिया की डेफिनेशन जो रहती है, बेसिकली नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर से हम इसको काउंट करते हैं। एक न्यू बॉर्न बेबी में नियोनेट एज होती है जीरो से अट्ठाईस दिन वाली उम्र, जिसमें अर्ली नियोनेटल पीरियड होता है फर्स्ट सेवन डेज और लेट होता है सेवन टू ट्वेंटी एट डेज। तो जो नियोनेट के अंदर या न्यू बॉर्न के अंदर नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर जो रहता है, है ना भाई, नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर जो होता है, normal body temperature, body temperature for a newborn, for a neonate, एक नियोनेट के लिए नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर जो होता है दोस्तों for a neonate is 36.5 degree centigrade से 37.5 डिग्री सेंटीग्रेड। ये स्केल है, सेंटीग्रेड स्केल है नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर के लिए। 36.5 डिग्री सेंटीग्रेड से 37.5 डिग्री सेंटीग्रेड। ये जो सेंटीग्रेड स्केल है नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर की, इस सेंटीग्रेड स्केल से कम, कम मतलब 36.5 से कम वाले को हाइपोथर्मिया बोलेंगे। तो हाइपोथर्मिया की डेफिनेशन क्या होगी कि when body temperature, ये तो नॉर्मल हो गया, अब इस नॉर्मल के अंदर हम हाइपोथर्मिया किसको बोलेंगे, तो हम इसको हाइपोथर्मिया कब बोलेंगे, हाइपोथर्मिया तब बोलेंगे जब ये हाइपोथर्मिया, जब ये टेम्परेचर जो है it is less than 36.5 degree centigrade. अब इससे कम तो कम ही होता है, पर इसकी भी कैटेगरी बनाई गई है। अब इसकी कैटेगरी क्या कहती है कि हाइपोथर्मिया तीन तरह के होते हैं। एक हाइपोथर्मिया को बोलते हैं माइल्ड, एक को बोलते हैं मॉडरेट और एक को बोलते हैं सीवियर।
ये तीन कैटेगरी हाइपोथर्मिया की रहती है। एक को हम माइल्ड बोलेंगे, दूसरे को हम मॉडरेट बोलेंगे और तीसरे को हम किस नाम से जानेंगे, सीवियर हाइपोथर्मिया के नाम से। ध्यान रहे दोस्तों कि जब हम माइल्ड हाइपोथर्मिया की बात करते हैं, है ना, यहाँ पे माइल्ड हाइपोथर्मिया की बात करते हैं, इसको हम कोल्ड स्ट्रोक भी कहते हैं, कोल्ड स्ट्रोक। माइल्ड हाइपोथर्मिया को कोल्ड स्ट्रोक भी कहते हैं। और यहाँ पे टेम्परेचर जो है वो रहता है 36 डिग्री सेंटीग्रेड से 36.4 डिग्री सेंटीग्रेड, क्योंकि 36.5 डिग्री सेंटीग्रेड तो नॉर्मल में आता है, तो 36.5 से तो कम है, 36 से ज्यादा है और 36.4 तक है, तब इसको माइल्ड हाइपोथर्मिया या कोल्ड स्ट्रोक बोलेंगे। जब मैं इसको मॉडरेट हाइपोथर्मिया के रूप में डिफाइन करूंगा तो यहाँ पे आपका टेम्परेचर रहेगा 32 डिग्री सेंटीग्रेड से 35.9 डिग्री सेंटीग्रेड, 32 डिग्री सेंटीग्रेड से 35.9 डिग्री सेंटीग्रेड, तो इसको हम क्या बोलेंगे, मॉडरेट हाइपोथर्मिया। और जब मैं दोस्तों यहाँ पे सीवियर हाइपोथर्मिया की बात करूंगा तो it is less than 32 degree centigrade. जब ये 32 से ही कम हो जाएगा, ये सबसे डेंजरस हाइपोथर्मिया है और इसको हम सीवियर हाइपोथर्मिया के नाम से जानते हैं। हाइपोथर्मिया की स्केल बहुत इंपॉर्टेंट है। नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर कितना होता है बच्चे का, ये आपको पता होना चाहिए, that is 36.5 to 37.5। Adult में ये 37 है, बच्चे में एक रेंज है। और हाइपोथर्मिया को कैसे डिफाइन करते हैं, माइल्ड, मॉडरेट और सीवियर। माइल्ड हाइपोथर्मिया को कैसे डिफाइन करेंगे, when it is less than 36.5, जो स्केल है 36 टू 36.4, और मॉडरेट है 32 टू 35.9 और सीवियर है less than 32 degree centigrade. Now mild, moderate और सीवियर हाइपोथर्मिया को डिफाइन करने के बाद में अगला जो इंपॉर्टेंट रहता है कि ये जो न्यूबॉर्न बेबी है, जो हाइपोथर्मिक बेबी है, इसके अंदर जो हाइपोथर्मिया होता क्यों है, what is the reason of hypothermia and how we can treat the hypothermia, कैसे इसका ट्रीटमेंट करते हैं और कोज क्या है, मतलब रीजन मतलब कोज क्या है और हाइपोथर्मिया का ट्रीटमेंट कैसे होता है, इन सब बातों को हम समझे। तो यहाँ पे अगला जो पॉइंट रहेगा वो है कोज ऑफ हाइपोथर्मिया। हाइपोथर्मिया के क्या कोजेज रहते हैं, कोजेज ऑफ हाइपोथर्मिया, हाइपोथर्मिया के कोज क्या क्या रहेंगे and how can we treat the hypothermia. इन चीजों को हम पढ़ने समझने के लिए समझे। कोजेज ऑफ हाइपोथर्मिया में पहला जो इंपॉर्टेंट कारण होता है हाइपोथर्मिया का वो रहता है कि न्यूबॉर्न बेबी जो बर्थ हुआ वो बाहर के एनवायरनमेंट में आया, तो लेबर रूम का जो टेम्परेचर है दोस्तों, वो टेम्परेचर जो है वो थोड़ा ठंडा टेम्परेचर होता है मदर के वूम से, तो cold labour room temperature, less labour room temperature पहला कारण बनता है हाइपोथर्मिया का। हाइपोथर्मिया का जो पहला कारण है वो है लेस या लेस या low, less labour room टेम्परेचर, लेबर रूम का टेम्परेचर का कम होना, है ना, आ, ये हीट के लॉस का कारण बनेगा। और ये कारण जो है वो आपका रेडिएशन मेथड के थ्रू होता है, इनडायरेक्ट हीट का लॉस होता है। दूसरा हाइपोथर्मिया का जो कारण बनता है वो कारण बनता है कि बच्चे का जो सेरिब्रम या सॉरी तो हाइपोथैलेमस है वो मैच्योर नहीं है, इमेच्योर हाइपोथैलेमस है, इमेच्योर ब्रेन है, तो उसमें सिवरिंग नहीं होती है। एक न्यूबॉर्न बेबी पैदा होती है, आपने कभी भी उसको कांपते हुए ऐसे नहीं देखा कि भाई ठंड लग रही है, ठंड लग रही है, that is something like that. तो सिवरिंग जो होती है दोस्तों, सिवरिंग, वो सिवरिंग न्यूबॉर्न बेबी में एब्सेंट होती है। जैसे अभी आपको ठंड लग रही है तो आप सीवर कर सकते हैं, लेकिन छोटे बच्चे में ठंड लगने का कंसेप्ट नहीं है, उसमें सिवरिंग नहीं होती है। उसका कारण है इमेच्योर हाइपोथैलेमस या इमेच्योर ब्रेन। ये एब्सेंट क्यों होती है? क्योंकि उसमें मैच्योरिटी नहीं होती है, इमेच्योर होता है ब्रेन, और इसकी वजह से इसमें सिवरिंग नहीं होगी। और सिवरिंग नहीं होगी तो बच्चा जो है वो किस में जाता है? हाइपोथर्मिया में जाता है। तो पहला जो कारण बन गया वो है लेबर रूम के टेम्परेचर का कम होना, और दूसरा जो कारण है कि बच्चे में जो सिवरिंग होती है वो सिवरिंग एब्सेंट होती है। तीसरा कारण दोस्तों हाइपोथर्मिया का, वेरी इंपॉर्टेंट थर्ड रीजन जो रहता है हाइपोथर्मिया का, वो रीजन रहता है कि जो न्यूबॉर्न बेबी है वो बच्चा खुद को ड्राई नहीं कर सकता, और जब मदर के वूम से आता है तो वो गीला होता है, है ना। तो वेट बेबी, एक तो है लेबर रूम का टेम्परेचर कम, एक सिवरिंग एब्सेंट, एक बच्चा गीला है, वेट बेबी है, क्योंकि मदर के वूम के सिक्रीशन से एक्सपोज होता है तो वो गीला हो जाता है, और अब बच्चा खुद को ड्राई नहीं कर सकता तो भी वो हाइपोथर्मिया में जाता है। हाँ, हम करेंगे ये अलग कंसेप्ट है, लेकिन बच्चा तो खुद को नहीं कर सकता तो वो तो हाइपोथर्मिया में जाएगा। अच्छा, बच्चा जो है वो खिड़की दरवाजे बंद नहीं कर सकता जहां से हवा लग रही है, पंखा ऐसी बंद नहीं कर सकता, बच्चे को हवा लग रही है, और बच्चा जो है वो गर्म कपड़े नहीं पहन सकता, बच्चा जो है वो कंबल नहीं ओढ़ सकता, मतलब खुद से ये सब काम बच्चा नहीं कर सकता। आप कहोगे सर हम पहना देंगे तो फिर हाइपोथर्मिया नहीं होगा, भाई यही तो करना है। लेकिन एक न्यूबॉर्न बेबी हाइपोथर्मिया में क्यों जाता है, ये कारण आपको समझने है कि भाई टेम्परेचर का कम होना, सिवरिंग का एब्सेंट होना, बच्चे का गीला होना, बच्चा खुद को कवर नहीं कर रहा है, बच्चा कपड़े नहीं पहन पा रहा है, बच्चा गर्म चीजें नहीं यूज कर पा रहा है, तो इस वजह से बच्चा हाइपोथर्मिया में चला जाता है। तो these are the cause of hypothermia. Now जब बच्चा हाइपोथर्मिया में चला जाता है तो हम उसका ट्रीटमेंट कैसे करेंगे, how can we treat the hypothermia, या बच्चे को हाइपोथर्मिया में जाने से रोकने के तरीके क्या क्या काम में ले सकते हैं, तो हाइपोथर्मिया को कैसे प्रिवेंट किया जा सकता है या ट्रीट कैसे किया जा सकता है। तो प्रिवेंटिव मैकेनिज्म क्या होती है, है ना, प्रिवेंटिव मैकेनिज्म क्या होती है हाइपोथर्मिया की, प्रिवेंटिव, प्रिवेंटिव मैकेनिज्म, of hypothermia. तो जब हम हाइपोथर्मिया की प्रिवेंटिव मैकेनिज्म की बात करें दोस्तों, तो न्यूबॉर्न बेबी के लिए सबसे बड़ी मैकेनिज्म होती है ब्राउन एडिपोज टिश्यू या brown fat, brown adipose tissue, या इसी को हम किस नाम से जानते हैं, ब्राउन फैट के नाम से जानते हैं। ये एग्जाम का फेमस क्वेश्चन है, क्योंकि कोई, कोई भी छोटा बच्चा हाइपोथर्मिया में क्यों नहीं जाता है, क्योंकि उसकी बॉडी में ब्राउन एडिपोज टिश्यू या ब्राउन फैट पाई जाती है। दूसरा, हाइपोथर्मिया में जाने से, या हाइपोथर्मिया में बच्चा ना जाए, इसमें उससे उसको रोकने में जो मदद करते हैं उसमें बच्चे के बॉडी के पोस्चर का फ्लेक्स होना, तो flex body posture, flex body posture, जो बच्चा होता है उसके बॉडी का जो पोस्चर होता है, फीटल बॉडी पोस्चर जो है उसमें फ्लेक्शन होता है, और फ्लेक्शन उसको हाइपोथर्मिया में जाने से प्रिवेंट करता है। तो flex body posture help to prevent the hypothermia. अगला जो इंपॉर्टेंट है, न्यूबॉर्न बेबी में हाइपोथर्मिया में जाने से रोकने में और कौन मदद करता है, है ना भाई। एक तो बॉडी का पोस्चर फ्लेक्स हो गया, दूसरा ये, और तीसरी जो खास मैकेनिज्म है कि हर बच्चा जब बर्थ होता है उसको ड्राई और वार्म करने के बाद में हमारा अगला एक्शन ये रहता है कि as early as possible breast feeding should be started. तो मदर का जो ब्रेस्ट मिल्क होता है वो अंदर जाके मेटाबोलाइज होगा, बच्चा उसको डाइजेस्ट करेगा और उससे हीट का जनरेशन होगा और बच्चे में वार्मथ फीलिंग आएगी, तो बच्चे में हाइपोथर्मिया की रिस्क कम हो जाएगी, है ना। तो जो मिल्क है, ब्रेस्ट फीडिंग, जिसको हम एक्सक्लूसिव कराते हैं न्यूबॉर्न बेबी में, तो ब्रेस्ट फीडिंग और that should be exclusive. तो अगर आप exclusive breast feeding newborn baby के अंदर कराते हैं दोस्तों, तो एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग क्या कराती है, बच्चे को हाइपोथर्मिया में जाने से प्रिवेंट करती है, क्योंकि ब्रेस्ट मिल्क जो है वो बच्चे में वार्मथ का कारण बनता है और वो बच्चे में मेटाबॉलिक मिल्क जो है वो बच्चे में हीट का जनरेशन करता है। आपने देखा होगा कि छोटा बच्चा जब भी अनकंफर्टेबल होता है, जब भी वो हाइपोथर्मिया में जाता है, वो बच्चा थोड़ा क्राई करता है। हम उसको फीडिंग कराते हैं तो बच्चे में वार्मथ फीलिंग आती है, तो बच्चा जो है एकदम से जो है क्राई उसकी रुक जाता है, है ना। तो ये उसमें वार्मथ फीलिंग देगा मदर का breast milk. Flexion body posture exposure को कम करेगा। और एक हमने बताया ब्राउन एडिपोज टिश्यू जो हाइपोथर्मिया में जाने से रोकता है। अगर कोई बच्चा हाइपोथर्मिया में चला जाता है तो हाइपोथर्मिया की वजह से प्रॉब्लम क्या होगा कि उस बच्चे में पेरिफेरल वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन होगा। इसलिए बच्चे में एक तो एक्रोसाइनोसिस देखने को मिलते हैं, उसके पाम और सोल जो है वो ब्लू हो जाते हैं, that indicate कि बच्चा हाइपोथर्मिया में जा रहा है। दूसरा, बच्चे की हार्ट रेट कम होने लग जाती है, बच्चे में रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस होने लग जाता है, बच्चा हाइपोग्लाइसीमिया में जाने लग जाता है, फीड को एक्सेप्ट नहीं करता है। तो कोल्डनेस जो होती है वो बच्चे में मल्टीपल प्रॉब्लम करता है, हाइपोग्लाइसीमिया कराता है, ब्रेडिकार्डिया कराता है, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस कराता है, एक्रोसाइनोसिस कराता है। और जैसे ही आप उसको वापस थोड़ा वार्म कर देते हैं, बच्चा लिथार्जी कम हो जाता है, हार्ट रेट वापस ठीक हो जाती है, फीडिंग करना शुरू कर देता है, हाइपोग्लाइसीमिया नहीं होगा। क्योंकि हाइपोग्लाइसेमिक एपिसोड और हाइपोक्सिक एपिसोड इस इमेच्योर ब्रेन के लिए, इस इमेच्योर न्यूबॉर्न बेबी के लिए बहुत डेंजरस है। क्योंकि अगर हाइपोग्लाइसीमिया हो जाए और हाइपोक्सिक कंडीशन हो जाए और बच्चे को ब्रेन की में ऑक्सीजन नहीं जाएगी तो बच्चा जो है उसमें ब्रेन में इरिवर्सिबल डैमेज होने शुरू हो जाते हैं। So this is very important कि न्यूबॉर्न में हाइपोथर्मिया को प्रिवेंट करना होता है। एक तो ये खुद के पास में, उसके पास में कुछ तरीके हैं।
एक हीट के लॉस क्यों होते हैं ये हमने पढ़े। हाइपोथर्मिया का कैटेगरी याद रखना है और हमारी रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि बच्चे को ड्राई करें, बच्चे को वार्म रखें, कवर करके रखें, बार बार फीडिंग करवाएं, उसमें असेसमेंट करते रहें बार बार, बच्चा हाइपोथर्मिया में नहीं जाए इसके लिए वार्मर यूज़ कर सकते हैं, रेडिएंट वार्मर यूज़ करते हैं, and we can use room heater, slight सा वार्म एनवायरनमेंट रखे, बच्चे को फीडिंग कराते रहें, कंगारू मदर केयर देके, direct skin to skin contact करके और उसमें हाइपोथर्मिया को प्रिवेंट किया जा सकता है। तो हाइपोथर्मिया एक बहुत ही बेहतरीन और इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कई सारी बातें जो है हाइपोथर्मिया को लेके एग्जाम में रिपीटेडली पूछी हुई है। तो इस छोटे टॉपिक के अंदर आ, कुछ खास बातें एग्जाम में आती है कि कैसे उसको प्रिवेंट करते हैं, क्या साइन होते हैं हाइपोथर्मिया के, क्लिनिकल साइन क्या होते हैं, कैसे उसको मॉडिफाई करके बच्चे को प्रिवेंट कर सकते हैं। इसके क्लिनिकल साइन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। जब आपको हाइपोथर्मिया के क्लिनिकल साइन पूछे, इसको भी आप अच्छे से याद रखना कि हाइपोथर्मिया जब होता है तो डेफिनेटली बच्चे में जो है वो एक्रोसाइनोसिस देखने को मिलेगी, क्योंकि हाइपोथर्मिया से पेरिफेरल वेजोकॉन्स्ट्रिक्शन होता है और बच्चे में एक्रोसाइनोसिस होता है, और फिर भी आप हाइपोथर्मिया को प्रिवेंट नहीं करते हैं। एक्रोसाइनोसिस का मतलब होता है कि ब्लू एक्सट्रीमिटीज। एक्रोसाइनोसिस का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है कि ब्लू एक्सट्रीमिटीज। तो यहाँ पे एक्रोसाइनोसिस के केस में जो एक्सट्रीमिटीज है वो कैसे देखने को मिलते हैं? ब्लू, ब्लू एक्सट्रीमिटीज। और अगर आप इसको ठीक नहीं करते हैं तो ये बच्चे में सेंट्रल साइनोसिस हो जाता है, जिसमें पूरा बच्चा ही नीला हो जाता है। ये तो पहला साइन है। दूसरा साइन जो हाइपोथर्मिया का देखने को मिलता है वो साइन आपको देखने को मिलेगा ब्रेडिकार्डिया। क्या देखने को मिलेगा? ब्रेडिकार्डिया। ये हाइपोथर्मिया का ही क्लिनिकल साइन है जो बच्चे में देखने को मिलेगा। तीसरा जो हाइपोथर्मिया का सिम्टम होता है दोस्तों, उस सिम्टम के अंदर जो न्यूबॉर्न बेबी है उसके ब्रेडिकार्डिया का मतलब होता है हार्ट रेट का कम होना। न्यूबॉर्न बेबी के लिए ब्रेडिकार्डिया की डेफिनेशन होगी हार्ट रेट कितने से कम हो जाना, तो less than hundred beat per minute. ये हाइपोथर्मिया कहलाता है न्यूबॉर्न बेबी के अंदर। अगर ये 60 से कम हो जाए तो उसको सीवियर हाइपोथर्मिया कहते हैं। और अगला जो इंपॉर्टेंट साइन है वो क्या देखने को मिलेगा, थर्ड, एक्रोसाइनोसिस एक सिम्टम है, ब्रेडिकार्डिया दूसरा सिम्टम है। तीसरा सिम्टम जो हाइपोथर्मिया का न्यूबॉर्न बेबी में देखने को मिलेगा वो है कि उस बच्चे के अंदर जो है रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस होगा, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस वहां पे देखने को मिलेगा, सांस लेने में थोड़ा उसको समस्या का सामना करना पड़ेगा। और चौथा साइन जो हाइपोथर्मिया का इस न्यूबॉर्न बेबी में रहेगा, एक एक्रोसाइनोसिस हो गया, एक ब्रेडिकार्डिया वहां पे देखने को मिलता है, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस वहां पे देखने को मिलता है। और चौथा साइन जो हाइपोथर्मिया का है वो है कि उस बच्चे में हाइपोग्लाइसीमिया होने लग जाएगा। Whenever there is hypothermia there is hypoglycaemia. बच्चा जो है वो लिथार्जी हो जाएगा, बच्चा रेस्पॉन्ड कम करेगा, बच्चा क्राई नहीं करेगा। That indicate कि yes the baby is gone into the hypothermia. तो कुछ इंपॉर्टेंट साइन है याद रखना है, प्रिवेंटिव मैकेनिज्म याद रखनी है, बच्चे को वार्म रखना है, बच्चे को कवर करके रखना है। ये सब बातें हाइपोथर्मिया के बारे में आपको पढ़नी है, समझनी है, सीखनी है। हाइपोथर्मिया एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है और एग्जाम में इससे क्वेश्चंस काफी बने हुए हैं। तो हाइपोथर्मिया, इसके टाइप्स, इसका कारण और इसका प्रिवेंशन और इसका क्लिनिकल साइन और इसका निवारण, ये सभी बातें आपको ध्यान रखनी है। तो आज के लिए बस इतना ही।
इंपॉर्टेंट टॉपिक को पढ़ें, समझें, सीखें और उत्कर्ष के इस बेहतरीन प्लेटफॉर्म से जुड़े रहें। हर एक टॉपिक से खुद को क्लैरिफाई करते रहें। फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय महाकाल।